Hello friends, good morning and welcome to our YouTube channel. और फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए इलेवेंथ ऑफ दिसंबर 2021 के इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स। तो फ्रेंड्स, अपना एक करंट अफेयर्स का सेशन स्टार्ट करने से पहले हमारा कल का जो लास्ट क्वेश्चन, टेस्ट क्वेश्चन था वो था कि उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक यानी कि यूएसएफबी के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं। सो फ्रेंड्स, इसका आंसर होगा यहाँ पे इत्रा डेविस जो है वो उसके नए एमडी और सीईओ बने हैं। Now friends, start करते हैं अपना लास्ट डे का जो मैंने करंट अफेयर्स किया था उसका रिवीजन एक बार कर लेते हैं, फिर अपने करंट अफेयर्स की स्टार्टिंग करेंगे। सो फ्रेंड्स, कल का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है करंट अफेयर्स का वो है कि federation of Indian chambers of commerce and industry यानी कि फिक्की के नए अध्यक्ष कौन बने हैं। इसका आंसर होगा फ्रेंड्स संजीव मेहता जो है वो फिक्की के अध्यक्ष बने हैं और ये उदय शंकर की जगह लेंगे। फ्रेंड्स, फिक्की जो है वो भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ जिसकी स्थापना हुई थी 1927 को और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है नई दिल्ली में और इसके अध्यक्ष है संजीव मेहता और इसके जो महानिदेशक है उनका नाम है अरुण चावला। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे 8 दिसंबर 2021 को जनरल बिपिन रावत की हेलीकॉप्टर दुर्घटना में मृत्यु हो गई है। ये भारत के पहले कौन थे? तो ये भारत के पहले सीडीएस थे यानी कि chief defence of staff staff थे। और ये जो सीडीएस बनाए जाने वाले बिपिन रावत जो थे 27वें थल सेना अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 100% यानी कि सतत विमानन ईंधन का उपयोग करने वाली पहली विश्व की एयरलाइन कौन सी बनी है? इसका आंसर होगा फ्रेंड ब्रिटिश एयरवेज जो है वो सतत विमानन ईंधन का उपयोग करने वाली पहली विश्व की एयरलाइन बनी है। और फ्रेंड एस ए एफ जिसका फुल फॉर्म है सस्टेनेबल एविएशन फ्यूल, और इसका जो एक इसके बारे में देखते हैं तो एक कम कार्बन तीव्रता वाला एक ऐसा ईंधन है जिसे नवीकरणीय फीड स्टॉक जैसे अपशिष्ट वनस्पति तेल, वसा और ग्रीस से उत्पादित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किस देश ने इच्छा मृत्यु की मशीन यानी सुसाइड पॉड को मंजूरी दी है? तो इसका आंसर होगा स्विट्जरलैंड ने इसकी मंजूरी दी है। और इच्छा मृत्यु के मामले में जो स्विट्जरलैंड सरकार है वहां की, उसने बड़ा कदम उठाया है और सुसाइड पॉड यानी इच्छा मृत्यु की मशीन को कानूनी मंजूरी दे दी है। फ्रेंड स्विट्जरलैंड जिसकी करेंसी है स्विस फ्रैंक और यहाँ के राष्ट्रपति हैं गाय परमेलिन और जो I L O है उसका हेडक्वार्टर भी स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, विश्व असमानता रिपोर्ट 2022 को किसने जारी किया है? इसका आंसर होगा वर्ल्ड इनइक्वलिटी लैब ने इसको जारी किया है और इसका जो हेडक्वार्टर है डब्ल्यू ई एल का वो है पेरिस फ्रांस में। और विश्व असमानता रिपोर्ट के अनुसार भारत जो है अब दुनिया के सबसे असमान देशों में से एक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, छप्पनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार 2021 किसे मिला है? इसका आंसर होगा नीलमणि फूकन जो है उन्हें यह पुरस्कार दिया गया है। और ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है वो भारतीय ज्ञानपीठ न्यास द्वारा भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, विश्व एलपीजी एसोसिएशन के भारतीय अध्यक्ष कौन बने हैं? इसका आंसर होगा श्रीकांत माधव वैद्य जो है वो इसके अध्यक्ष बने हैं। और जो विश्व एलपीजी एसोसिएशन है इसका हेडक्वार्टर फ्रेंड्स फ्रांस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मोबाइल एक्सेसरीज निर्माण ब्रांड जो है यूनिक्स के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? इसका आंसर होगा जसप्रीत बुमराह जो है इसके नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड, देश में महिलाओं के लिए she is a change maker कार्यक्रम को किसने लॉन्च किया है? इसका आंसर होगा एनसीडब्ल्यू यानी कि राष्ट्रीय महिला आयोग ने इसको जारी किया है। और वर्तमान में जो राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष है उनका नाम है रेखा शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, 2021 में जारी रिपोर्ट के अनुसार 2020 में अरब देशों को फूड एक्सपोर्ट यानी कि खाने पीने के सामान निर्यात के मामले में कौन सा देश जो है पहले स्थान पर रहा है? इसका आंसर होगा फ्रेंड्स हमारा जो भारत है वो हमारा फर्स्ट स्थान पर रहा है और भारत ने इस मामले में जो है ब्राजील को भी पीछे छोड़ दिया है। Now friends अब स्टार्ट करते हैं अपने नए दिन की शुरुआत करते हैं आज के करंट अफेयर्स के साथ। सो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है सो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और इसे अपने फ्रेंड्स फैमिली के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि हमारे लाइक्स को बढ़ाएं और हमें इससे मोटिवेशन मिलता है फ्रेंड, ताकि हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियोस अपलोड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का अपना करंट अफेयर्स का सेशन। और फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, एशिया पावर इंडेक्स 2021 में भारत किस स्थान पर रहा है? इसका आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, चौथे स्थान पर भारत रहा है। और फ्रेंड्स इसके बारे में देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की। लोवी इंस्टीट्यूट जो है उसके द्वारा जो इंडेक्स जारी हुआ है एशिया पावर इंडेक्स 2021 के अनुसार भारत जो है एशिया प्रांत क्षेत्र में व्यापक शक्ति के मामले में 37.7 के समग्र स्कोर के साथ चौथा ऐसा सबसे शक्तिशाली देश माना गया है। और फ्रेंड्स रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि देश और भी बेहतर प्रदर्शन कर सकता है अगर हमारे देश में कोविड नाइन्टीन महामारी बीच में नहीं आता तो। फ्रेंड टॉप थ्री जो देश रहे हैं उनमें फर्स्ट है हमारा संयुक्त राज्य अमेरिका जो 82.2 रहा है, और चीन है जो 74.6 एंड थर्ड है जापान हमारा जो 38.7 पे रहा है, और फोर्थ है हमारा इंडिया। फ्रेंड इसको जो जारी करता है वो है लोवी इंस्टीट्यूट, और लोवी इंस्टीट्यूट का जो हेडक्वार्टर है वो है सिडनी ऑस्ट्रेलिया में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, विश्व मलेरिया रिपोर्ट यानी कि वर्ल्ड मलेरिया रिपोर्ट WMR 2021 को किसने जारी किया है? इसका आंसर होगा friends option number B, WHO ने इसको जारी किया है। और यह रिपोर्ट जो है वैश्विक और क्षेत्रीय स्तर पर मलेरिया से संबंधित आंकड़ों एवं रुझानों पर व्यापक अपडेट प्रदान करती है, जिसमें इस बारी इस बीमारी के रोकथाम, निदान, उपचार, उन्मूलन और निगरानी संबंधित जानकारियों को शामिल किया जाता है। और फ्रेंड WHO ने इस रिपोर्ट में यह भी कहा है कि मलेरिया से निपटने के वैश्विक प्रयासों को 2020 में कोरोना वायरस बीमारी के कारण नुकसान उठाना पड़ा है और आगे ये चेतावनी भी दी है कि अगर उचित कार्रवाई नहीं की गई इस मलेरिया रोकथाम के लिए तो दुनिया में जो मलेरिया का जो रोग है वो फिर से तेजी से फैल सकता है, खास करके अफ्रीका महाद्वीप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बिम्स्टेक देशों के साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास जो है पैनेक्स 2021 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? नौ इसका राइट आंसर होगा friends option number C, Pune जो है इसकी मेजबानी करेगा। और यह जो आयोजन है वो पुणे में 20 दिसंबर से 22 दिसंबर तक इस अभ्यास पैनेक्स 21 का आयोजन किया गया जाएगा। और यह एक मानवीय सहायता और आपदा राहत अभ्यास है जो कि बिम्स्टेक देशों में आयोजित किया जाता है। और इस अभ्यास का फ्रेंड जो मुख्य उद्देश्य है वो है प्राकृतिक आपदाओं के जवाब में क्षेत्रीय सहयोग का निर्माण करना है। बिम्स्टेक फ्रेंड जिसका फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, और इसका स्थापना हुई थी 6 जून उन्नीस को। और इसका जो मुख्यालय है वो है ढाका, बांग्लादेश, जो कि बांग्लादेश की कैपिटल भी है। और बांग्लादेश की जो करेंसी है वो है टका। और फ्रेंड सेक्रेटरी जनरल जो है यहाँ के वो है तेंजिन लेकफेल। और इसके जो सात सदस्य देश हैं उनमें है हमारा फर्स्ट बांग्लादेश, सेकंड है भूटान, थर्ड पे है हमारा भारत, फोर्थ है नेपाल और फिफ्थ है श्रीलंका, सिक्स्थ है म्यांमार एंड सेवेंथ है थाईलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस यानी कि इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे 2021 कब मनाया गया है? इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, 9 दिसंबर को यह दिवस मनाया गया है। और इसका जो मनाने का उद्देश्य है वो है कि लोगों के प्रति भ्रष्टाचार को जागरूक करना है। और इस बार की जो थीम रही थी 2021 की वो है आपका अधिकार आपकी भूमिका, भ्रष्टाचार को ना कहें, यानी कि your right your role, say no to corruption. Next question है फ्रेंड्स यहाँ पे, कोरोना वैक्सीन की दूसरी डोज लगाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? इसका राइट आंसर होगा friends option number A, Himachal Pradesh जो है वो कोरोना वैक्सीन की दूसरी डोज लगाने वाला भारत का पहला राज्य बना है। फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश में अब तक Fifty three lakhs eighty six thousand three hundred ninety three लोगों को दूसरी डोज लगाई जा चुकी है। और हिमाचल प्रदेश जिसकी राजधानी है शिमला, और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर जो कि बीजेपी पार्टी से हैं। और हिमाचल प्रदेश के जो गवर्नर है वो है राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर, और यहाँ के मुख्य न्यायाधीश है जिनका नाम है मोहम्मद रफीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, हमारे उपराष्ट्रपति जो है एम वेंकैया नायडू ने the Midway battle Modi's roller coaster second term पुस्तक का विमोचन किया है। इस पुस्तक को किसने लिखा है? It's a very important question for the point of view your exam. और फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होगा option number B, Gautam Chintamani ने इस पुस्तक को लिखा है और इसका विमोचन किया है एम वेंकैया नायडू ने, जो कि हमारे उपराष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, फिफ्टी सेवेंथ ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है 2022 किसे मिला है? इसका राइट आंसर होगा friends option number A, Damodar Mauzo को यह अवार्ड दिया गया है। और कोंकणी उपन्यासकार जो है हमारे दामोदर मौजो ने संतानवा ज्ञानपीठ पुरस्कार 2022 जीता है। और दामोदर मौजो जो है वो गोवा के उपन्यासकार, कला कथाकार, आलोचक और निबंधकार हैं और इनके द्वारा जो रचित उपन्यास है कर्मेलिन के लिए इन्हें सन उन्नीस सौ तिरासी में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है और ये कोंकणी उपन्यासकार हैं। यह कोंकणी लेखक के लिए दूसरा ज्ञानपीठ इनका पुरस्कार है और पहला 2006 में रविंद्र केलकर को मिला था। और फ्रेंड्स इस बार का जो संस्करण था वो संतानवा 2022 का है और छप्पनवा जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है जो कि कल के करंट अफेयर्स में मैंने बताया था, तो वो दिया गया है नीलमणि फूकन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे, चौथे एशिया युवा पैरा खेल 2021 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? इसका राइट आंसर होगा friends option number D, 41 पदक जो है वो भारत ने जीते हैं। और चौथे एशिया युवा पैरा खेल जो 2021 में भारत ने कुल 41 यानी कि 12 जिसमें स्वर्ण है, 15 रजत पदक है और 14 जो है वो कांस्य पदक है और इसको भारत पदक तालिका में पांचवें स्थान पर रहा है। और ईरान जो है वो फर्स्ट स्थान पर रहा है और उसने टोटल 122 मेडल जीते हैं, जिसमें उनका है 44 स्वर्ण पदक है, तिरपन रजत पदक है फ्रेंड्स और 25 जो है वो कांस्य पदक है फ्रेंड्स। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। और टॉप थ्री जो देश रहे हैं उनमें फर्स्ट है ईरान जिसने 122 मेडल जीते हैं, सेकंड पे है थाईलैंड जिसने 33 मेडल जीते हैं और थर्ड पे है जापान जो कि 30 मेडल जीता है। और इसका संस्करण था चौथा और इसको जो आयोजन हुआ था वो होता बहरीन की राजधानी मनामा में और 2 से 6 दिसंबर 2021 तक यह खेला गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, 8 दिसंबर 2021 को क्रैश हुआ हेलीकॉप्टर जो है M I one seven V five, जिसमें सीडीएस जनरल बिपिन रावत सवार थे, किस देश में बना था? इसका आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, रूस में ये बना था। और तमिलनाडु के कुन्नूर में बुधवार को रूसी हेलीकॉप्टर जो है एम आई सेवनटीन क्रैश हुआ था, जिसमें हमारे सीडीएस जो थे जनरल बिपिन रावत, उनकी पत्नी समेत 14 लोग सवार थे और इस हादसे में सभी की मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पे, यंग जियो स्पेशियल साइंटिस्ट पुरस्कार 2021 किसने जीता है? इसका राइट आंसर होगा friends option number B, Rupesh Goyal ने इसको जीता है। फ्रेंड्स आईआईटी कानपुर के जो रूपेश गोयल हैं, उन्होंने इंडियन जियोइड मॉडल और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर विकसित करने में उनके अद्वितीय योगदान के लिए उन्हें यंग जियो स्पेशियल साइंटिस्ट पुरस्कार जीता है। तो फ्रेंड्स आज का हमारा टेस्ट क्वेश्चन जो है वो है कि 2021 में जारी रिपोर्ट के अनुसार 2020 में जो अरब देशों को फूड एक्सपोर्ट यानी कि खाने पीने के सामान निर्यात के मामले में कौन सा देश है जो पहले स्थान पर रहा है? सो फ्रेंड्स इसका जो आंसर है वो आप अपने कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करिएगा और आपको वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और फ्रेंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा और शेयर करिएगा ताकि हमें मोटिवेशन मिले और हम आपके लिए और भी अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कर सकें। Thank you.